राज्यपालों में भी देखिए ओ बी सी को भी तवज्जो दी गई है, जहां पर रमेश बैस को त्रिपुरा से झारखंड का राज्यपाल बनाया गया है, बंडारू दत्तात्रेय को हिमाचल प्रदेश का राज्यपाल बनाया गया है। तो ये साफ संकेत है कि किस रणनीति के तहत अब सरकार काम कर रही है।
वाजपेयी सरकार में मंत्री भी रहे, रेल राज्य मंत्री रहे और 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 प्रदेश अध्यक्ष भी रहे हैं आंध्र प्रदेश में। तो मुझे लगता है लोकसभा जीतने वाले राज्य मतलब इक्के दुक्के जब नेता हुआ करते थे बी जे पी के आंध्र प्रदेश से, तब बंडारू दत्तात्रेय ने उस समय काम किया, संघ में काम किया है। तो एक एक उनका पूरा जीवन, वो भी ओ बी सी नेता भले ही वो हो, लेकिन संगठन के लिए, बी जे पी के लिए भी उन्होंने काफ़ी कुछ किया है। तो मुझे लगता है ओ बी सी नेता तो हैं ही वो, उनको तरजीह मिली है, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने जो समाज के लिए काम किया है उसको भी तरजीह दी गई है बंडारू दत्तात्रेय को आगे बढ़ाकर। और और मुझे लगता है कि यही यही बात मैं ऐसी जो जिन नेताओं को बनाया गया है राज्यपाल, चाहे वो अनुसूचित जाति के हों चाहे अनुसूचित जनजाति के, मुझे लगता है कि तमाम नेताओं को इसलिए भी जगह मिली क्योंकि वो सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि वो बड़े नाम थे, बल्कि इसलिए उन्होंने उन्होंने काम भी किया था।
हम्म अच्छा, अगर महिला राज्यपालों की संख्या पर नजर डालें अमिताभ जी, तो आप किस तरीके से इसको देखते हैं? पिछली सरकारों में अगर आप देखें, इस सरकार में क्या अलग है? महिलाओं की संख्या किस तरीके से ज्यादा देखते हैं आप? किस तरीके की पहल महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए मोदी सरकार ने किया है?
देखिए, इस बार दो, दो, दो हज़ार चौदह से अब तक का कार्यकाल देखें तो मैं आपको कुछ नाम, आठ महिला गवर्नर और उपराज्यपाल, राज्यपाल और उपराज्यपाल जिसे हम संघ प्रदेश संघ शासित राज्य कहते हैं, वहाँ पे बनाए गए हैं। इन इन राज्यपालों में मृदुला सिन्हा को सबसे पहले गोवा का गवर्नर बनाया गया। द्रौपदी मुर्मू जो बहुत सीनियर आदिवासी नेता हैं, कम्युनिटी आदिवासी जन जाति की नेता हैं, उनको भी गवर्नर बनाया गया। नजमा हेपतुल्ला जो एक रिस्पेक्टेड बुद्धिजीवी मुस्लिम लीडर हैं, उनको बनाया गया। आनंदीबेन पटेल, बेबी रानी मौर्य, अनुसुईया उइके, तमिल तमिला तमिल साई सौंदरराजन और किरण बेदी। तो मुझे लगता है इन आठ महिला गवर्नरों में पांच जो हैं वो एस सी, एस टी और ओ बी सी समुदाय और माइनॉरिटी समुदाय से आती हैं। तो ये काफ़ी बड़ी संख्या है, काफ़ी बड़ा प्रतिशत है उन महिला राज्यपालों का जो पिछड़े वर्ग से आती हैं, जिसे प्रधानमंत्री और बी जे पी बार बार कतार में खड़े आखिरी व्यक्ति के उत्थान की बात करते हैं, उन लोगों के उत्थान की बात है। और अगर पिछले पिछली सरकारों में बात करें तो जवाहरलाल नेहरू के समय सरोजिनी नायडू, पद्मजा नायडू और विजय लक्ष्मी पंडित, जो नेहरू प्रधानमंत्री नेहरू की बहन थी, इन ये तीन महिला गवर्नर उस समय पाई नियुक्त हुई थी। मोरारजी देसाई के समय दो, शारदा मुखर्जी और ज्यो, ज्योति वेंकटाचलम। राजीव गांधी के समय कुमुद बेन जोशी, राम दुलारी सिन्हा और सरला ग्रेवाल। वी पी सिंह के समय चंद्रावती, पी वी नरसिम्हा राव के समय शीला कौल और राजेंद्र कुमारी वाजपेयी। तो मुझे लगता है कि पिछले किसी भी सरकार में आठ महिला गवर्नरों की नियुक्ति नहीं की गई है जो मोदी सरकार ने की है, और ये भी काफ़ी बड़ा अचीवमेंट है महिलाओं के अपलिफ्टमेंट, महिलाओं को आगे लाने और महिलाओं को सत्ता में बराबर की भागीदारी देने के लिए।
हम्म अमिताभ जी, दो शीर्ष मुस्लिम बुद्धिजीवी नजमा हेपतुल्ला जिसका आपने जिक्र किया मणिपुर, और आरिफ मोहम्मद खान केरल के राज्यपाल के पद पर देखिए पहले से ही काम कर रहे थे। आज जो नियुक्तियां हुई हैं, क्या कोई मुस्लिम चेहरा भी है उसमें?
देखिए, आज कोई मुस्लिम चेहरा नहीं है, दो मुस्लिम चेहरे थे आज के। अगर आज की नियुक्तियां देखें तो उसमें ज़्यादातर एस सी, अगर देखें तो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और ओ बी सी के चेहरे हैं जो पाँच छः नियुक्तियां आज हुई हैं। कुछ गवर्नरों के ट्रांसफ़र हुए हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, लेकिन जो सबसे बड़ी नियुक्ति मानी जा सकती है आज वो थावरचंद गहलोत की है। दो मुस्लिम गवर्नर्स की हमने बात की, नजमा हेपतुल्ला का अपना योगदान रहा है, काफ़ी साल राज्यसभा में रही हैं, उपसभापति भी रही हैं और बहुत सफाई से वहाँ शासनकाल चलाया। मोदी मोदी वन में अल्पसंख्यक समुदाय के लिए अल्पसंख्यक मामलों की केंद्रीय मंत्री भी रह चुकी हैं। उसके बाद उनको गवर्नर बनाया गया था और गवर्नर के तौर पर मणिपुर में जो स्थिरता है, जो जो एक ऐसा राज्य जहां पर अस्थिरता होती थी, सरकारें बार बार गिर जाती थी बहुमत न होने के कारण, खिचड़ी सरकारें होने के कारण, वहां पर अगर अस्थिरता है तो एक बहुत बड़ा कारण उनके उनके राजनीतिक अनुभव को दिया जा सकता है। वही वही बात हम आरिफ मोहम्मद खान की कर सकते हैं, बहुत बड़े बुद्धिजीवी हैं, उनकी बातें लोग सुनते हैं, बहुत बड़े लिबरल मुस्लिम हैं। तो तो ये नियुक्तियां ऐसी नियुक्तियां हुई हैं जिनका समाज में कोई स्थान है, जिनकी बात का बातों में वजन होता है। और जहां तक आज की नियुक्ति की बात है, आज की सबसे बड़ी नियुक्ति थावरचंद गहलोत को कह सकते हैं, जो सात से आठ टर्म के सांसद रह चुके थे मध्य प्रदेश से, लगातार वाजपेयी सरकार में भी मंत्री रहे, मोदी सरकार में भी मंत्री रहे, संसदीय बोर्ड के लगातार सदस्य रहे, बी जे पी के महासचिव रहे, नेता सदन रहे जो प्रधानमंत्री मोदी के साथ राज्यसभा में बैठते थे अरुण जेटली जी के, के, के देहावसान के बाद। तो मुझे लगता है कि उनको काफ़ी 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 योगदान जो उन्होंने पार्टी में दिया, तो पार्टी ने भी उनके लिए काफ़ी कुछ किया है। और मुझे लगता है राज्यपाल की नियुक्ति कर्नाटक जैसे बड़े राज्य की, जहां आने वाले दिनों में चुनाव होने वाले हैं, ये काफ़ी बड़ा कदम है और काफ़ी संदेश है उस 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 वर्ग को जहां से थावरचंद गहलोत आते हैं।
ठीक है अमिताभ जी, आप रहिए जरा साथ। इस बीच एक बड़ी खबर दिल्ली से आ रही है, जहां केंद्रीय मंत्रिमंडल में जल्द फेरबदल की खबरों के बीच कई नेता दिल्ली पहुंच रहे हैं। न्यूज अठारह के अमिताभ सिन्हा की ही खबर है कि दो हज़ार उन्नीस के बाद देखिए जल्द ही पहली बार कैबिनेट में फेरबदल हो सकता है। pm modi की कैबिनेट में अभी तिरपन मंत्री हैं और इक्यासी मंत्री तक हो सकते हैं। ऐसे में अभी कई पद जो हैं वो खाली हैं और वो कौन कौन से चेहरे उन पदों को भरेंगे इस पर देखिए कयास लगाने शुरू हो गए, क्योंकि न्योता जाना शुरू हो गया, फोन चले गए हैं, कई नेताओं के आने का सिलसिला देखिए शुरू हो गया है। जो बड़े नाम अभी तक सामने आ रहे हैं, मध्य प्रदेश से ज्योतिरादित्य सिंधिया आज दिल्ली आ रहे हैं, उनका बाकायदा कार्यक्रम था, सात तारीख को दिल्ली लौटने वाले थे, इंदौर में उनके कार्यक्रम थे जो रद्द हुए हैं और वो दिल्ली के लिए निकले हैं। वहीं असम के पूर्व सी एम सोनोवाल भी दिल्ली पहुंचेंगे, ये भी जानकारी मिल रही है। बी जे पी सांसद नारायण राणे भी आज दिल्ली आएंगे, ये भी जानकारी। साथ ही साथ अगर बिहार का रुख कर लें तो जे डी यू अध्यक्ष आर सी पी सिंह आज दिल्ली आ रहे हैं। वहीं दूसरा नाम पशुपति पारस का है जो कल ही दिल्ली पहुंच गए हैं, बाकायदा फोन बंद करके बैठे हैं क्योंकि वो अभी ये नहीं बताना चाह रहे हैं कि कहां और कौन सी जिम्मेदारी उनको सौंपी जाएगी केंद्र में। कुछ खास सहयोगी इस वक्त साथ हैं, इस पर बात करने के लिए दिल्ली से विक्रांत यादव हमारे सहयोगी।